आप देख रहे हैं बुलेट रिपोर्टर, खबर मध्य प्रदेश के rewa जिले से। इन दिनों यहां लगातार देखने को मिल रहा है कि गुंडे मवाली खुलकर गुंडागर्दी कर रहे हैं, राहजनों को रोककर मारपीट कर रहे हैं। हाईवे में चल रही फोर व्हीलर वाहनों को रुकवाकर बुरी तरह से मारपीट कर रहे हैं, जिसके चलते अब सड़क मार्ग में चलने वाले लोगों के लिए चिंता बढ़ती जा रही है। खासकर रात में तो सड़क मार्ग से अपने वाहन में गुजरना काफी डरावना साबित हो रहा है। गौरतलब है कि शराब के कारोबारी सर्चिंग के नाम पर वाहनों को रुकवाकर तलाशी लेने का घटनाक्रम जारी कर रखे हैं और एक बार फिर से जिले के बिछिया थाना अंतर्गत देर रात कनौजा गांव में बोलेरो गाड़ी से सीधी जा रहे युवकों को अज्ञात आठ की संख्या में बदमाशों ने गाड़ी रुकाकर गाड़ी में बैठे युवकों के साथ जमकर मारपीट की। लाठी डंडों की मारपीट से दो लोग गंभीर रूप से घायल हुए। शराब तस्करी के शक में मारपीट किए जाने का मामला सामने आया है। गंभीर घायल युवकों का कुशाभाऊ ठाकरे जिला अस्पताल में उपचार चल रहा है। घटना को लेकर बिछिया थाना पुलिस जांच में जुटी है। गौरतलब है कि इसी तरह की घटना जिले के मऊगंज थाना क्षेत्र में विगत महीने शराब तस्करों के द्वारा मैहर जा रहे टूरिज्मों को हाईवे सड़क में रोककर जमकर मारपीट की थी। टूरिज्म के साथ महिलाएं एवं बच्चे भी थे, लेकिन शराब तस्करों ने गाड़ी की सर्चिंग करते हुए मारपीट करते हुए गाड़ी को तोड़फोड़ दिया। पूरा मामला मऊगंज थाने पहुंचा था। अंततः मऊगंज पुलिस ने अपराध तो दर्ज नहीं किया था, लेकिन समझौता कराकर गाड़ी में पहुंचाई गई नुकसान पूर्ति कराते हुए मामले को खत्म कर दिया था। थाना प्रभारी का भी समझौते के लिए इतना इंटरेस्ट क्यों रहा, यह सवालों के घेरे में रहा। बावजूद इस तरह की घटनाएं आए दिन देखने को मिल रही हैं। बुलेट रिपोर्टर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट rewa।
नए वीडियोस एवं ताज़ी खबरें मिलती रहें, इसके लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।